जोधाग अखुर बाइए इतिहासिक दावा नहीं करता है इसका उद्देश किसी भी समुदाय की भावनाओं को ठेस पहुचाना नहीं है सिभाईों तलवारे लो और शैदादों के थाद रियास शुरू करो अब बल्याद है आप तो अलोले शैंचा है तिर भी निशाना चुक गया रियास शुरू किया जाए शैजादे अपने रियास पर ध्यान दीजिए ताकत से मुराण सलीम भाई जान आप फुर्सत में यहां कर रियास कीजिएगा सायद को याम आपके जोली में गिर जाए सलीम आपका ध्यान की तर है तलवार मद्बूती से पकड़िए ताकत से ऐसे अगर तलवार को अपने जिस्प का हिस्सा बनाएंगे तभी बहतरी इन तलवार बाद बनेगे वार अच्छे से तभी होगा जब पकड़ मजबूत होगी ऐसे समझ गए अब शुरू कीजे वार अच्छे अब थोड़ी देर का अराम फिर दिशाने बादी के तभी आरी करेंगे ये पाट मज़ाईगा मुझे तो बहुत भूख लगी है पहले कुछ खा लेते हैं पुराद भाई कमाल के सिपाही बनेंगे आप क्या तलवार बाजी करते हैं आप इस उमर में सुभान अल्ला और एक हमारे वल्याद है ये ना ठीक से तलवार पकड़ना जानते ना तीर कमान ये लो एक और मारे कातिर अरे कितनी कोशिश कर ली बैतर यही होगा कि मैं बेड़ पर चड़ करी आम तोड़ लू नहीं नहीं शाही भाग है किसीने देख लिया तो यहां पर कोई नहीं है आसपास हां हां कादिर चड़ जाओ मैं तो नहीं रुकूंगी यहां पर कोई देख लेगा तो वो तो टोड़ पोग है कादिर, तम चड़ जाओ उपर, आम मीजे फिखो, मैं खड़ी हूं तुमाहें साथ वोल एहत का मसा खुड़ाते हैं सब, हम इस पर निशाना लगा कर रहेंगे, मुराद को बता देंगे के हम उससे बेहतर हैं, इस तीर कमान के असली हगदार हम हैं कर दो कर दो, कर दो कर दो कर दो कर obsess का सकतेके हैं आओँ आग Nepal झाल झाल काड़ तुम गडरुवत, को काड़ तुम गराव मतूल पकी सिंदना तुम गरुबत। मेरा बच्चा, मेरा कादिर, क्या ज़रूरत तिच्चा ही बाग में जाने की? पेड से गिरने पर बेहोश हो गया है और इसकी हड़ी भी तूट गई है उसे होश में लाएगा, मेरा बुड़ा पेका सारा है ये, उसे कुछ मत भूने देजे देखिये, मैं आपसे जोट नहीं बोलूगी, मगर इसकी हालत नाज़ुक है अगर लात तक इसको होश आ गया तो ठीक है, वन्ना सबकुछ अल्ला के हाथ में अल्ला, मत रो ये दाजी चान, कैसे न रो, पेरे बेटे और बहु को तो नादी ले डूबी, एक पोता ही तो बचाता, क्या दुश्मिया ने थी हमसे, इस बच्चे की जान का ग्रहक बन गया वो, अल्ला उसे सजा दे, आखिर कौन था वो, जो मेरे कादिर की जान का मौमाद अकबर का बेटा, शैस दादा सलीम, ए लड़की, दिमाग खराब है तुम्हारा, जानती हूँ किसका नाम ले रही हो, जानती भी हूँ, और देखा भी, उनकी शगल में कैसे बूस सकती हूँ, वहां जंगर में हम गय थे, वो पेर के पिठे से की चला रहे थे, उन अगर तुम्हारी बात सही है, तो मुझे मेरे आसों पीने पड़ेंगे, वाली आहत के खिलाफ, कौन मेरी सुनेगा, कौन मुझे इंसाफ देगा, शैंशा का काम है हर गुनेगार को सजा रेना, वो उसे सजा जरूर देंगे, आप उनके पास सिकात लेकर जाए जादी जान सलीम, क्या हुआ आपकी योद्ध अब्यास का पहला दिन कैसा राज? क्या हुआ बिट्ट, आप कुछ बोल क्यों नहीं रहें? ठेके हुए हो ना, ऐसा होता है बिट्ट, प्रारंप में, परिशानी होती है, फिर दीरे दीरे आदत लग जाती है, हम? सलीम, क्या बात है? बदाई हमें, कुछ हुआ क्यों? कुछ नहीं मासा, वसन ठक गए है अच्छा शम्षाद बानू, सलीम के लिए गरम दूद लेकर आ जाई है? जी, मैं लाती हो नहीं मासा, हमें भूक नहीं लग ली है हमें नीनद आ रही है जानते हो, एक दिन तुम बहुत बड़े योधा बनोगे आपकी क्या शिकायथ है, खातून? मुझे, मुझे शेहिंशा से इंसाफ चाहिए मेरे मासुम होते पर जान से बारने के कोशिस हुई है आपका नाम? पाति बाभी जाएए जाएए आपके बिना मज़ा नहीं आ रहा सलीम भाई जान आईए ना हमने कहा ना हमें नहीं खेला लगता है ये उस लड़के की मा है करिया पुचान समाने शिकायर करने तो नहीं है नादिरा बेटा, तुमसे धोका भी तो हो सकता है ना? नहीं, अम्मी जान, हमने अपने आखों से दिखा है ठीक, वैसे जैसे आपको देख रहे हैं इसलिए तो हमने फादिमा भी को इंसाफ मांगने के लिए भीजा है या आला, तुम्हें क्या जरूत थी ये सारी बाते बताने की? अम्मी जान, अब बार बार खुदा को याद करती हो और हम से जुट बूने के लिए कह रही है एक राचाय बूड़ी आरत को इंसाफ ना लेने दे ये खुदा को बूल करेगा इंसाफ के लिए शाही होया आम हर इंसान बराबर है भग भग बनकर और मेरी एक बात कान खोल कर सुन ले अगर शेहनशा तुम्हें गभाई देने के लिए बुलाएंगे तो तुम यही कहना कि तुमने कुछ नहीं देखा समझी? मगर अमीजान, शेहनशा हमें सच कहने के लिए बुलाएंगे तो हम जूर्ट भी ना बुलेंगे चुपकर, हम उनके नौकर है और वो हमारे मालिक और शेहजादे सनीम वो तो बच्चे है और बच्चों से गलत ही हो सकती है गुणा नहीं और वैसे भी शेहजादे सनीम कादिर को कहा जानते होंगे तो वो उसके गुनेगार कैसे हो सकते है और ये गुणा नहीं भूल है और जैसा मैंने कहा है बिल्कुल वैसा ही कहना समझी? अब चल हम अपना पैसला सुना चुके या किसी को भी हमारे पैसले से कोई अतराज है नहीं हुजूर आपने तो इंसाब किया है अगनी फरियात क्या है तोड़ो मलसा एक बुड़ी विद्वा के पोते को तीर से घायल किया गया है शेहनशा आपके दर्बार में उपस्थित होना चाहती है अने फॉरन हमारे साबने पेश किया चाहे क्या हुआ है मौतरमा बताए हमें किसने आपके पोते को जखवी किया है हमारा वादा है आपसे कि आपको पूरा पूरा इंसाफ दिया जाएगा बताए हमें बात क्या है चैहिजा हुदर पेरा पोता मेरी जिंदगी का इखलोता सहा राता अगर इसे कुछ हो गया तो मैं शीते जी मर जाओगी आप इत्मनान रखें बस हमें बताएं कि हुआ क्या है मारा वादा है आपसे कि कुनेगार को सदा मिलेगी और आपको इंसाफ मिलेगा बताएं हमें आप इका सहरा है हुजूर बताएं हमें कि ये गुना किसने किया अगर उस पर ये इल्जाम सबित होता है तो गुनेगार को पूरी सदा दी जाएगी नाम बताएं आप हमें उसका कुछ दूरवार आपके महस ही है शेहन शाह बेखाफ होकर बताएं हमें कौन है वो महतरमा अब इस वक शेहन जराल्दिन मौम्माद अकपर पर्तक्त मोगिलिया के सामने एंटर ये मत बताएं हमें कि कौन है वो किसने किया है ये कुना कौफ है शेहजा कि आप शायद उसे सजाद ना दे पाएं ऐसा नहीं होगा वादा है हमार आपसे अगर उस पर ये अलसाम थापित होता है तो उसे साह जरू मिलेगी और राफ को इंसाफ मिलेगा अब नाम बताएं हमें उसका वली एहर शेजाद सलीम क्या आप जानती हैं आप किस पर उली लटा रही है जी मगर ये सच है शेंशाद अब आफ की इंसाफ कीजे शेंशाद ये बुढ़ी पागल हो गई है या फिर ये मुगल सल्तना और इंसाफ को बदनाम करने की किसी की साज़िश है मतरमा क्या आप सच कह रही है जिसकी दिन तक ही का इकलोता सहारा मौत से लड़ रहा है वो बेवा कैसे जूट बोल सकती है हुजूर वाग में मेरे बच्टी को जेजादे सलीम कतीर लगा था मैं अपनी परियाद जिसे इलाही के सामने रख चुके अब आपी फैसला कीजिए हुजूर सच क्या है और जूट क्या है इस बात का फैसला भी हो जाएगा खाने खाना अब इस वक्वाह मौजूद थे जब इन मौतरमा का कहना है इनके पोते को शैजादे सलीम ने तीर मारा क्या ऐसा कोई वाकिया आपके सामने हुआ नहीं हुजूर ऐसा कोई हाथसा होता तो हमें जरूर मालूम चलता हम सब वहीं पे थे ना हमने कुछ ऐसा देखा ना शैजादे सलीम ने ऐसा कुछ बताया सभी शैजादे भी वहीं मौजूद थे शैजादो को तरबाल में बेश की आजाए चेको बाबा आप इस बेहुच लड़के को देख रहे हैं इसे तीर मारा गया है दो ना चाहेंगे कि क्या वो तीर आपनी से मारा है अब आप से कुछ पूछ रहे हैं शैखो बाबा जवाब दीजे आप हमें नहीं अब जान हमने इसे तीर नहीं मारा अपने सुना मौतरपा शैखाद इसलीम क्या कह रहे है वह मौजूद किसी ने भी आदसा होते हुए नहीं देखा है नहीं शैखाद ने नहीं कहने खाना है अभी हम आप से पूछना चाहेंगे कि क्या आपके बास कोई चश्मतीत है कोई गवाह है जिसे शैखाद इसलीम पर एक को ना साबित होता है हाँ हुदूर् है एक लड़की इसने शैखाद इसलीम को फिर चलाते हुए देखा कौन है को लड़की आपके खादिम रशित खान के बेटी नाधीरा नाधीरा को दरबाल में प्यश्किया आजा है करता है नादिरा इन मौतरमका कहना है कि शहदाद सलीम ने तीर मार कर इनके पोते को सक्मी कर दिया है और आप अब उस वाक्या की जश्मनीद कवा है अब हम आप से पुछने जाएंगे कि क्या ये वाक्या सच है क्या शेखु बावा ने इस लड़के को तीर मारा कि क ale कि इस लड़के क्याсят भाइंगे कि वाक्या ने अंबे ।